C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठे पुस्तक का ध्वनी पाठ ये है अध्यायतीन चतुर्भुजों को समझना प्रिष्ट संख्या 41 से लेकर प्रिष्ट संख्या 62 तक आईए सुनते हैं अध्यायतीन चतुर्भुजों को समझना प्रिष्ट संख्या 41 तीन दशमलव एक भूमिका आप जानते हैं कि कागज समतल का एक प्रतिरूप है जब आप कागज से पैंसिल को हटाए बिना बिंदूओं को आपस में जोडते हैं अकेले बिंदूओं को छोड़ कर आकरिती के किसी भी भाग को अनुरेखित किये बिना तो आप एक समतलिये वक्र प्राप्त करते हैं पिछली कक्षाओं में अलग-अलग प्रकार के देखे गए वक्रों को स्मरण करने का प्रयास कीजिए निम्न आकरितियों का सुमेलन कीजिए ध्यान रखिए एक आकरिती का एक से अधिक आकरितियों से सुमेलन हो सकता है यहाँ पर एक सारणी बनी है इस सारणी में दो स्तंब हैं आकरिती और नमूना स्तंब एक एक यहाँ पर एक समकोन बना है दो यहाँ पर गलत का निशान बना है तीन यहाँ पर एक वृत्त बना है चार यहाँ पर दो त्रिकोन बने हैं जो एक दूसरे से जुड़े है स्टम्भ दो नमूना A. सरल बंद वक्र है B. बंद वक्र जो सरल नहीं है C. सरल वक्र जो बंद नहीं है D. सरल वक्र नहीं है अपने मित्रों से इस मिलान की तुलना कीजिए क्या वे सहमत है 3. लवदो बहु भुज केवल रेखा खंडों से बना सरल बंद वक्र बहु भुज कहलाता है नीचे वक्र की कुछ आकृतियां बनी है जो बहु भुज है इसके बाद वक्र की कुछ आकृतियां बनी है जो बहु भुज नहीं है प्रिष्ट संख्या 42 हम बहुभुजों का वर्गी करण उनकी भुजाओं या शीर्षों के अनुसार करते हैं। यहाँ पर एक सारणी बनी हैं। इस सारणी में तीन स्तंब हैं। भुजाओं या शीर्षों की संख्या पहला स्तंब है। दूसरा स्तंब है वर्गी करण। तीसरा स्तंब है आकृती नमूना। पंक्ती एक, तीन, तरे भुझ, तरे भुझ की आकरती, पंक्ती दो, चार, चतुर भुझ, चतुर भुझ की आकरती, पंक्ती तीन, पांच, पंच भुज, पंच भुज की आकरिती, पंक्ती चार, छे, शड़ भुज, शड़ भुज की आकरिती, पंक्ती पांच, साथ, सप्त भुज, सप्त भुज की आकरिती, पंक्ती छे, आठ, अश्ट भुज, अश्ट भुज की आकृती, पंक्ती साथ, नौ, नव भुज, नव भुज की आकृती, पंक्ती आठ, दस, दस भुज, दस भुज की आकृती, अंतमे पंक्तिदस एन एन भुज इसकी कोई आकृती नहीं है तीन दशमलवदो दशमलवदो विकर्ण किसी बहुभुज का विकर्ण उसके किनी दो शीर्षों यानि आसन शीर्षों को छोड़कर को जोडने से प्राप्त रेखा खंड होता है आकृती तीन दशमलव एक पर गौर कीजिए आकृती तीन दशमलव एक यहां पर तीन आकृतियां बनी है PQRS, ABCDE और KLMN इन सब के विकर्ण बिंदूओं वाली रेखा से बनाए गए है प्रिष्ट संख्या 43 क्या आप उपर दी गई आकृतियों में प्रतियक विकर्ण का नाम दे सकते हैं आकृती तीन दशमलव एक पर गौर कीजिए क्या PQ एक विकर्ण है LN के बारे में आप क्या कह सकते हैं एक बंद वक्र में अभ्यंतर और बहर भाग का क्या अर्थ होता है यह आप भली बाती जानते हैं आकृती तीन दशमलवदो पर गौर कीजिए आकृती तीन दशमलवदो यहाँ पर एक बादल बना है बादल को काले रंग से रंगा गया है यह अभ्यंतर है इसके बाद एक बादल बना है जिसके बाहर काला रंग किया गया है यह बहर भाग है अभ्यंतर की एक परिसीमा होती है क्या बहिरभाग की परिसीमा होती है अपने दोस्तों के साथ चर्चा कीजिए 3.2.3 उत्तल और अवतल बहुभुज यहाँ पर कुछ उत्तल यानि कौनवेक्स बहुभुज और कुछ अवतल यानि कौनकेव बहुभुज दिये गए है आकरिती 3.3 बाई और उत्तल बहुभुज की आकरितियां है दाई और अवतल बहुभुज की आकरितियां है क्या आप बता सकते हैं कि इस प्रकार के बहुभुज एक दूसरे से कैसे अलग हैं। जो बहुभुज उत्तल होते हैं, उनके विकरणों का कोई भी भाग बहिर भाग में नहीं होता है। या बहुभुज के अभ्यंतर में किनी दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखा खंड पूर्ण तया बहुभुज के अभ्यंतर में स्थित होता है। क्या यह अवतल बहुभुजों के लिए भी सत्ते होता है? दी गई आकृतियों का अध्ययन कीजिए। तदु परांत अपने शब्दों में उत्तल बहुभुज तथा अवतल बहुभुज समझाने का प्रयास कीजिए। प्रती एक प्रकार की दो आकृतियां बनाईए। इस कक्षा में हम केवल उत्तल बहुभुजों के बारे में अध्यायन करेंगे। तीन दशमलव दू दशमलव चार सम तथा विशम बहुभुज यानि regular and irregular polygons एक सम बहुभुज सम भुज तथा सम कोनिक होता है। उदाहरणार्थ एक वर्ग में भुजाएं तथा कोन बराबर मापकी होते हैं। इसलिए यह एक सम बहुभुज है। एक आयत सम कोनिक तो होता है परंतु सम भुज नहीं होता है। क्या एक आयत एक सम बहुभुज है। क्या एक सम बहुभुज एक सम बहुभुज है। क्यूं। प्रिष्ट संख्या चवालीस यहां पर कुछ आकृतियां बनी हैं जो सम बहुभुज या regular polygons हैं। कुछ आकृतियां बनी हैं जो विशम बहुभुज यानि irregular polygons हैं। संकेत दो डैश या एक डैश का उप्योग बराबर लंबाई वाले रेखा खंडों को दर्शाता है। पिछली कक्षाओं में क्या आपने किसी ऐसे चतुर्भुज के बारे में पढ़ा है जो संभुज तो हो परन्तु संकोनिक ना हूँ। पिछली कक्षाओं में देखे गए चतुर्भुजों की आकृतियों का स्मरण कीजिए जैसे आयत, वर्ग, संचतुर्भुज इत्यादी। क्या कोई ऐसा त्रिभुज है जो संभुज तो हो परन्तु संकोनिक ना हो। 3.2.5 कोण योग गुण धर्म क्या आपको एक त्रिभुज के कोण योग वाला गुण धर्म याद है? एक त्रिभुज के तीनों कोणों के मापों का योग 180 डिग्री होता है। हमने इस तत्थे को समझाने के लिए जिस विधी का उपयोग किया उसे स्मरण कीजिए। अब हम इन अवधारनाओं को एक चतुर्भुज के लिए प्रयोग करेंगे। इनहें कीजिए। 2. त्रिभुजों में बांटा तो हमें 6 कोण प्राप्थ हुए हैं। त्रिभुज के कोण योगवाले गुणधर्म का उपयोग कीजिए और तर्क कीजिए की कैसे कोण A, कोण B, कोण C तथा कोण D के मापों का योगफल 180 डिगरी जमा 180 डिगरी बराबर है 360 डिगरी हो जाता है। 2. किसी चतुर्भुज ABCD की गत्ते वाली 4. सरवांग सम प्रतिलिपियां लीजिए जिनके कोण दर्शाय गए हैं। आकृती 3.5.1 इन प्रतिलिपियों को इस प्रकार से व्यवस्थित कीजिए जिससे कोण 1, कोण 2, कोण 3, कोण 4 एक ही बिंदू पर मिलें। जैसा की आकृती में दर्शाया गया है। आकृती 3.5.2 आकृती 3.5.1 यहां पर एक चतुर्भुज बना हैं ABCD जिसके 4 कोण हैं A, B, C, D. 2.1 यहां पर चार चतुर्भुजों को ऐसे जोड़ दिया गया है कि कोण 1, 2, 3, 4 एक ही बिंदू पर मिल रहे हैं। ऐसा करने के लिए आप सही किनारे का मिलान कर उसे बदल सकते हैं जिससे वे ठीक धंक से लग जाएं। प्रिष्ट संख्या 45 आप कोण 1, कोण 2, कोण 3 तथा कोण 4 के योगफल की बारे में क्या कह सकते हैं। टिपपणी हम कोणों को कोण 1, कोण 2, कोण 3 इत्यादी से तथा उनकी मापों को M कोण 1, M कोण 2, M कोण 3 इत्यादी से दर्शाते हैं। एक चतुर्भुज के चारों कोणों के मापों का योगफल रिक्त स्थान होता है। आप इस परिणाम पर अन्य कई तरीकों से भी पहुँच सकते हैं। 3. चतुर्भुज ABCD पर पुनहे विचार कीजिए। आकरिती 3.6 माना इसके अभ्यंतर में कोई बिंदू P स्थित है। P कोशीर्शों ABC तथा D से जोड़िए। आकरिती में त्रिकों PAB पर विचार कीजिए। हम यह समझते हैं कि X बराबर है 180 डिग्री घटा M कोण 2 घटा M कोण 3 इसी प्रकार त्रिकों PBC से Y बराबर है 180 डिग्री घटा M कोण 4 घटा M कोण 5 त्रिकों PCD से Z बराबर है 180 डिग्री घटा M कोण 6 घटा M कोण 7 और त्रिकों PDA W बराबर है 180 डिग्री घटा M कोण 8 घटा M कोण 1 इसका उप्योग करके कुल माप M कोण 1 जमा M कोण 2 जमा रिक्त स्थान जमा M कोण 8 घ्याद कीजिए क्या यहे आपको परिणाम तक पहुँचाने में सहायता करता है याद रखिए कोण X जमा कोण Y जमा कोण Z जमा कोण W बराबर है 360 डिग्री आकरिती 3 दशमलव 6 यहाँ पर एक चतुरभुज ABCD बना है जिसे विकरणों की सहायता से चार त्रिभुजों में बांट दिया गया है जहां दोनों विकरण मिल रहे हैं वह बिंदू P है और वहाँ पर चार कोण बन रहे हैं W, X, Y, Z इसके बाद चतुरभुज को विकरणों की सहायता से बांटने के बाद हमें आठ कोण मिले हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ चार ये सभी चतुरभुज उत्तल यानि कॉन्वेक्स चतुरभुज थे यदि चतुरभुज उत्तल नहीं होते तो क्या होता चतुरभुज A, B, C, D पर विचार कीजिए इसे दो त्रिभुजों में बांटिए और अंत्तह कोणों का योगफल ग्याद कीजिए आकृती 3.07 यहां पर एक चतुरभुज A, B, C, D बना है अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गनित की ध्वनी पुस्तक का पाठ वाचनस्वर, आकाश आहुजा, तकनीकी समन्वेक, बटिलैंग लिंग्डो, तकनीकी सहायक मयंकुमार, निर्मान सहयोग, रुची शर्मा, निर्देशन व निर्मान, विमलेश चौधरी, तथा प्रस्तुती CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत